हर्याणा विधान सभाच नौग की तैयारियों को लेकर भाजपा ने आज जहां प्रदेश पताधिकारियों की बैठक बुलाकर आगे की रण्डीद बनाई वहीं बैठक नित्रुत कर रहे केंद्री राज्यमंत्री रतलार कटारिया ने कहा कि जम्मू कश्मीर में इस्तिति सामाने होते ही वहां लोकतंत्र बहाल किया जाएगा इसके साथ साथ कटारिया ने कौंग्रेस पनिशना साथते हुए कहा है कि 1948-48 में पूर प्रदान मंत्री पंडिश जवाहल लाल नहिरु दौरा की गया गलतियों का सुधार किया जा रहा है वह उन्होंने जाज का सामने करने वाले नेताओं को इस पश्ट कर दिया है कि किसे भी नेताओं खलाब रंजिश के तहत कोई कारवाई नहीं की जा रही है और कानून अपना काम कर रहा है भाजपा दौरा बुलाई की बैठक में किन मुद्दों पर चर्चा की गई इस बारे में खास बाचीत के हमारे समभातानिल कुमार ने केंद्री राज्यमंत्री रतनलाल कटारिया से विदान सभा चुनाव की त्यारियों को लेकर आज भाजपा पदैदिकारियों की बैठक हुई और इस बैठक में किन मुद्दों पर चर्चा हुई इसमें में साथ है केंद्री राज्यमंत्री रतनलाल कटारिया इन से जानते है हर्याना प्रदेश के अंदर विदान सभा के चुनाव अक्टूबर में दस तक दे रहे हैं इसलिए सारे हर्याना प्रदेश के अंदर आने वाले विदान सभा के चुनाव को लेकर तैयारियां जो हैं वो चर्म सीमा के उपर चल रही है और हमारे लोग प्रिया मुख्य मंत्री आदनिय मनुहर लाल जी भी 18 तारिक से जना सीरवाद यात्रा मेरे लोग सवाक्षेतर कालका से 18 तारिक को सुरू करने जा रहे हैं और इस प्रकार एक राज्य व्यापी उनकी ये जना सीरवाद यात्रा चलेगी और पिछले पांच वर्सों में जो हर्याना सरकार ने जनता की भलाई के काम किये हैं उन सब बातों के उपर प्रकाश डाला जाएगा और आने वाले समय में भी हम किस तरह से हर्याना प्रदेश की जनता की सेवा करेंगे उन सब पहलों को भी हम इस यात्रा में उजागर करेंगे कांगरस के नेता रोप लगा रहे हैं कि पूर मुख्यमंत्री उपिंदर सिंखुड़ा और कुल्दी बिश्नुई की जो जाच हुई है और जाच जन्सिय जो हैं नेताओं को परसान कर रही हैं और आने वाले समय में वो CBI, ED और आयकर विभाग के कारेलों के बहार जो है परदर्शन करेंगे सरकार के क्या त्यारी है देखें लोग तंसर के अंदर विपकसी दलों को भी अपनी पार्टियां चलाने का पूरा पूरा हख होता है और उसके लिए चाहे वो फिर CBI की बात करें, ED की बात करें लेकिन उनके जो आरोप हैं उनके अंदर ना कोई सबस्टांस है ना कोई तथ्या है पर इतना जरूर है कि जिसने पाप किये हैं वो पापों को भुगतेगा तो जरूर और ला अपना काम करें ता किसी के कलाप जो है रंजिस के तहत कारवाई नहीं होने वाली है कटारी जी फिर कांग्रस के ने तक क्यों कह रहे हैं कि जाज में कुछ निकलने वाला नहीं है देखिए इससे तो यासा लगता है कि जाज भी वही है और कल प्रिंट भी वही है और गवा भी वही है वो पहले इन इसकर से निकाड़े बैठे हैं कि जाश में से कुछ निकलेगा नहीं तो फिर डर किस बात का जब उन्होंने कोई पापी नहीं किया तो फिर डर किस बात का कटारी जी जम्मू कस्मीर में जिस तरह दारा 370 हटा दिया है और अवस्तिती भी समानने होते जा रही है क्या हर्याना के साथ जम्मू कस्मीर के चुनाब हो सकते हैं क्या कि ये फैसला पार्टी हाई कमांड का है ग्रह मंत्री हमें साजी ने पार्लिमेंट के अंदर साथ तोर पर कहा है कि जैसे ही हलात नॉर्मल होंगे हम तुरंट जो है जम्मू कस्मीर में लोगतांतरिक प्रक्रिया बहाल कराएंगे अब जो ये हमने कदम उठाया है ये वहां की विस्पोटक स्तिती को देखते हुए और धारा 370 से जो प्रदेश का पिछले 70 सालों में महौल विगड़ा है लोगों के अधिकार चीने है और भारतियों के रास्ते बंद हुए हैं महां जाने के लिए तो उन सब बातों को मद्य नजर रखते हुए ये कदम उठाया गया है और उसका आज सारा राष्ट जो है वो समर्थन कर रहा है सारा राष्ट खूसी से जूम रहा है और जो गलतियां 1967 और 48 के बीच में पंडुत नहरू जी के कारण हुई थी उन गलतियों का सुधार किया जा रहा है ये थे मेरे साथ केंदिरी राज्यमंत्र रतनलाल कटारिया इन्होंने का है कि विधान सबाच चुनाव को लेकर आज भाजपा पदेकारियों की बैठक ली है और इन में वि कि जम्मू कस्वीर में पस्तितियां समानने होते ही लोकतंतर बहाल किया जाएगा कैमरामैन संजी के साथ अनिल कुमार टोटल न्यूज चंडिगर